हलो फ्रेंट स्वागत है आपका मेरे चैनल में और आज हम इंस्टालेशन देखेंगे वाल हैंग सीट की तो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं और देशते हैं यह पैरिवेर कंपनी की सीट है और इसके यहां से फ्लशिंग का सिस्टम यहां से पाई निकलता है यह नॉर्मल फ्लशिंग सिस्टम वली है एक हमारी रिमलेस टेक्नोलोजी वली आती है वालेंग सीट के अंदर वो उसकी वीडियो में दूसरी बनाई है आप देशते हैं लिंक दिस्क्रिशन में दिया गया है और यह हम देखें पिछे टोटल चार होल होते हैं यह जहां से कंसील टेंक क पाइप जाएगा और दो नटन बॉल्ट और जैसे देखते हैं बॉक्स है 6300 के मर्पी है इसका मगर यह मार्केट में आपको 4500-5000 मिल जाती है और यह इसकी सील है इसको हम वाशर करते हैं रबर वाशर जो लीके से बचाने की लिए है तो जैसे देखते हैं अब हमने पिछे से जो हो इस होते हैं सीट के जहां पर नटन बॉल्ट जाएंगे इसको हम डिस्टेंस को माप कर जीवार में तो जैसे चार होल होएंगे सीट के बीछे जो यह देशते हैं हमने जो बोल्ट यूज करें है नाटन बोल्ट यह वैंकिंग कंपनी के यूज किये हैं जो की बहुत ही ट्रस्टिट ब्रेंड है और यह आपको 400 रुपे के मिल जाएंगे मार्केट में और इससे पहले देखें हमने गिट हमें साथ में चार भी मिलती है इसे मदद से हन डि करना इसको तो वह नेदे का दिलिक्यार के लिखेंग में की दएर जींगा अधर और ने पूरे टेल के अंडर allergies । पर लिखाए 1200 केजी तक ये वोड जो हमारा केजी वेट है ये बियर कर लेगा तो अच्छी बात है देखिए इसको हम टैट करेंगे प्रॉपर लिए इसको अच्छी तरफ टैट करना हमने जिससे की टैल के इंदर चला जाए पूरी प्रॉपर क्योंकि सारा लोड इसके उपर आना है तो थोड़ा सा इसको ध्यान से लगाना पड़ेगा इसको पूरा अंदर कर देना जो पीछे के थ्रैड्स है और अब देखिए हमने इसके उपर सफेदा लगाया है सफेदा जो होता है और इसके उपर हम रपर सील लगाएंगे जो को दिखाए थी बॉक्स में साथ ही मिलती के सीट के और एक हमें कंसील टेंग के साथ ही मिलती है कंसील टेंग के अपने वीडियो नहीं देखी तो उसकी वी आपको वीडियो मिल जाएगी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और जैसे अब हम सीट को हैंक करने लगे है इसको अच्छी तरा फिक्स दबा के प्र प्यारा है जिससे के पर चलता नहीं कि साइट में बोल्ड से लगी हुए यह यह एलकी से लगी हुए है तो देखिए किस तरीके से हम टाइट करना है इसको हमने रैंच के द्वारा यह देखिए प्रॉपरली टाइट करना है और चबीस की 24 नंबर चाबी लगती है इसमें कि दिखें, प्रॉपरली टाइट करेंगे इसको अ और हमने फ्लस चला के देखा है इसका फ्लो देखाऊगा आपने नॉर्मल जासे, पहले हुए है उसकी दरह यह और इसको बैट के भी चेक करेंगे और लीकेज चेक करनी है इसकी इन लीकेज तो नहीं और यह पानी की जह से बैठी तो नहीं है तो जैसे कि आप देख रहे हमने फ्लोर से इसकी हाइट 16 इंच की लेनी है जो कि एक स्टेंडर हाइट होती है और इस तरीके साब ने इसको इंस्टॉल करना प्रॉपर तरीके से तो फरें जैसे देखा कि आपने से इंस्टॉलेशन कैसे की है यह हमारी सबसे नॉर्मल सीट है पैरिवेर ब्रैंड में सबसे बेसिक मॉडल है यह सीट का मगर इसके लुक है बहुत ही प्यारी है देखे जैसे देखते हैं और यह साइड में नट बोल्ड सिस्टम से लगी है उसमें बिलकुल दिखता नहीं है कि यह भार के तरफ के नट लगे वे हैं पुरा कवर करके रखा देखते हैं आप जो बाकिका जैकवार में आप से लो मॉडल लेंगे सीट का तो उसके अंदर आपको साइड नट बोल्ड दिखते हैं भार के तरफ वह बहुत ही गंदा रगता है और यह सबसे बेस्ट चीप बेस्ट प्राइज रेंज के अंदर है यह और यह आपको लगाना भी इजी है मगर एक सीट की इंस्टालेशन वीडियो मेंने और बनाई है वह जैकवार कंपनी की है मगर वह इससे सोड़ी महेंगी है और उसका लगाने का तरीका भी अलग है वह नटन बोल्ट से ऐसे प्रिशन में लिक मिल जाएगा और जो यह कंसील टैंक है यह भी जैकवार कंपनी का और इसकी इंस्टालेशन है यह मैंने बनाई यह वीडियो इसकी भी मुविया दे सकते हैं तो फ्रेंट्स इस वीडियो के इतना काफी है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और लाइ बाइ बाईगा झावर